चांदी के भाव आसमान छू रहे हैं। 16 मई को चांदी ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया है। इंडियन बुलियन एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन के अनुसार चांदी 85,700 रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। HDFC सिक्योरिटीज के कमोडिटी और करेंसी हेड अनुज गुप्ता का कहना है कि अगले एक साल में चांदी की कीमत एक लाख रुपए प्रति किलोग्राम तक जा सकती है। ऐसे में अगर आप चांदी में निवेश करने की सोच रहे हैं तो सिल्वर ईटीएफ एक सही विकल्प हो सकता है। सिल्वर ईटीएफ के जरिए आप शेयर की तरह चांदी में भी निवेश कर सकते हैं। पिछले एक साल में सिल्वर ईटीएफ ने 17% से ज्यादा का रिटर्न दिया है। आइए जानते हैं सिल्वर ईटीएफ के बारे में। चांदी को शेयरों की तरह खरीदने की सुविधा को सिल्वर ईटीएफ कहते हैं। ये एक्सचेंज ट्रेडेड फंड होते हैं जिन्हें स्टॉक एक्सचेंजों पर खरीदा और बेचा जा सकता है। सिल्वर ईटीएफ का बेंचमार्क स्पॉट सिल्वर की कीमतें होती हैं, जिससे आप इसे चांदी की वास्तविक कीमत के करीब खरीद सकते हैं। ईटीएफ के जरिए सिल्वर यूनिट्स में खरीद सकते हैं। इससे कम मात्रा में या एसआईपी के जरिए चांदी खरीदना आसान हो जाता है। सिल्वर ईटीएफ की यू-, एक यूनिट की कीमत अभी सौ रुपये से भी कम है, यानी आप सौ रुपये से कम में भी निवेश शुरू कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक चांदी डीमेट अकाउंट में रहती है, जिसमें सिर्फ सालाना डीमेट चार्ज देना होता है। फिजिकल चांदी में चोरी का खतरा और उसकी सुरक्षा पर खर्च होता है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक चांदी में यह समस्या नहीं होती। सिल्वर ईटीएफ को तुरंत खरीदा और बेचा जा सकता है। पैसों की ज़रूरत पड़ने पर आप जब चाहे इसे बेच सकते हैं। तो अगर आप भी चांदी में निवेश करने की सोच रहे हैं तो सिल्वर ईटीएफ एक सुरक्षित और लाभकारी विकल्प हो सकता है। चांदी के भाव।